सो यार रेलवे स्टेशन से हम आ गए माल रोड पर, और माल रोड पर आने के बाद में हमने यहाँ होटल में रूम ले लिया है। होटल के बाहर से, रूम के बाहर से काफ़ी अच्छा व्यू दिखता है, व्यू आ रहा है बाहर से। एक दिन हम यहाँ पर स्टे करेंगे Shimla में, क्योंकि अगले दिन का हमारा जो प्लान है, 29 तारीख का जो प्लान है हमारा, वो है हमारा कुफरी का। सो फ़िलहाल अभी चाय नाश्ता वगैरह कुछ करते हैं और फ्रेश होते हैं, और क्योंकि रूम टूर भी आपको अभी कराएंगे। सुबह से ही काफ़ी तेज़ भूख लगी है, सो अभी हम लोगों ने पराठा ऑर्डर किया है। वो पराठे की खुशबू इतनी अच्छी है कि मुंह में पानी आ रहा है अभी। एक पराठा हमने आलू का ऑर्डर किया है, एक पराठा प्याज का ऑर्डर किया है और एक पराठा पनीर का ऑर्डर किया है और दो चाय ऑर्डर की है। आलू पराठा 60 रुपये का है और प्याज पराठा 80 रुपये का और पनीर पराठा 100 रुपये का है और चाय 40 रुपये की है। जो मसाला टी है वो 40 रुपये की है। रूम के बाहर आप जब विंडो से देखो तो कुछ इस तरीके का व्यू हो और बारिश पड़ती हुई हो और चाय के साथ पराठा हो तो खाने का कुछ मज़ा ही और होता है और टाइम स्पेंड करने का कुछ मज़ा ही और होता है। नाश्ता करने के बाद में, पराठे खाने के बाद में हम लोग थोड़ी देर के लिए सो गए थे और अभी दोपहर का तकरीबन 2:45 बज रहा है, 2:48 अभी हुआ है। अभी हमने खाना ऑर्डर किया है कढ़ाई पनीर और लच्छा पराठा। सो उसको खाने से पहले मैं आपको रूम टूर करा देता हूँ एक बार, क्योंकि काफ़ी अच्छा रूम है। मैं रिकमेंड करूँगा अगर आप कभी आते हैं Shimla तो आप यहाँ पर आएँ। जो होटल की डिटेल्स वगैरह है वो डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा और वीडियो के अंदर भी स्क्रीन पर आपको मैं शो कर दूँगा। पहले के अंदर जो सबसे अच्छा मुझे लगा वो ये इसका बेड लगा, और उसके साथ साथ में इस बेड के ऊपर जो ये मिरर लगा हुआ है इसमें आप अपने आप को देख सकते हैं। उसके साथ साथ फिर ये नाइट लैंप्स वगैरह लगे हुए हैं और ये फ़ैन लगा हुआ है एक इधर, फिर एंड ये लैंप्स वगैरह लगे हुए हैं। उसके साथ ये फिर आपका LED लगा हुआ है, सोफ़ा है, टेबल है और इस तरीके से फिर ये शूज़ रखने के लिए रैक वगैरह है और ये ड्रॉअर है आपका। और सबसे अच्छी चीज़ जो इसका वॉशरूम है वो काफ़ी क्लीन है, काफ़ी अच्छा वॉशरूम है, साफ़ है एकदम। और उसके साथ साथ दोस्तों सबसे बड़ी चीज़ जो पैसा वसूल करने के लिए इम्पोर्टेंट है और पैसा वसूल करने के लिए जो चीज़ है वो यहाँ से इस विंडो के बाहर का जो व्यू है, बहुत ही अल्टीमेट व्यू है।
ये तो हुआ दोस्तों रूम टूर, और खाना वगैरह खाने के बाद में फिर हम बाहर निकलेंगे और देखते हैं कि यहाँ पर क्या क्या चीज़ें हैं विज़िट करने के लिए। हालांकि जो हमने रूम का पैकेज लिया है वो हमारा 3500 रुपये का पैकेज है और 3500 रुपये में हमें 6 और 7 तकरीबन ये जो साइट सीइंग है वो हमें कराएंगे। जो 6-7 पॉइंट्स हैं वो ये हमें दिखाएंगे, जैसे कि Jakhoo temple है और फ्री है और ऐसे ही 4-5 पॉइंट और भी हैं। सो वो ये हमें कल दिखाएंगे कैब से, पर्सनल कैब रहेगी सेपरेट, जिसमें हम दोनों लोग रहेंगे, मैं और साक्षी। और इस पैकेज के अंदर ये दोनों चीज़ें हमें मिली, एक तो रूम और ये एक जो टूर पैकेज है वो जो हम साइट सीइंग ये लोग कराएंगे। कल जा कर के हम कुफरी में कैंपिंग करेंगे अगर हमें अवेलेबल हो पाएगी तो, और अगर अवेलेबल नहीं हो पाती है कैंपिंग तो फिर हम होटल वहाँ पर लेकर के फिर वहाँ पर रुकेंगे। कल का प्लान वहाँ का है। बाकी दोस्तों जो लास्ट वीडियो थी शिवालिक डीलक्स एक्सप्रेस, अगर आप उसको देखना चाहते हैं तो आपको आई बटन में लिंक मिल जाएगा। काफ़ी अच्छा और एडवेंचरस हमारा रास्ता रहा, काफ़ी अच्छे तरीके से हमने उसको एंजॉय किया। पूरे रास्ते बारिश भी पड़ी और बहुत सारे व्यूज़ थे देखने के लिए पूरी जर्नी में, क्योंकि जो ट्रेन आती है वो निकल के पूरा पहाड़ियों के अंदर से आती है, तो काफ़ी अच्छा रास्ता था जो शिवालिक डीलक्स एक्सप्रेस के माध्यम से हमने कवर किया कालका से लेकर Shimla तक का। और साक्षी को भी बहुत अच्छा और बहुत पसंद आया। कैसा एक्सपीरियंस रहा तुम्हारा? हालांकि कल से मौसम जैसा हुआ है, बारिश और कभी गर्मी कभी सर्दी, इस तरीके से कल से थोड़ा फीवर मुझे भी आ गया था और साक्षी को भी दिक्कत हो गई थी, तो काफ़ी सारी मेडिसिन वगैरह वहाँ पर रखी हुई है। अभी भी मैंने वायरल की मेडिसिन ले रखी है क्योंकि बारिश का मौसम है बाहर, और बारिश में अब मुझे बिल्कुल भी नहीं भीगना है क्योंकि पूरा रास्ते हम भीग करके यहाँ तक पहुँचे हैं। सो फिलहाल अभी खाना खाते हैं, उसके बाद फिर आगे देखते हैं क्या प्लान बनता है आगे के लिए, अगर बारिश बंद होती है तो, और बारिश बंद नहीं होती है तो। जिस तरीके का लच्छा पराठा हमने मंगाया था इनसे, वो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, थोड़ा क्रंची सा हमने बोला था। तंदूरी रोटी भी नहीं है इनके पास में, तो सादी रोटी है और ये कढ़ाई पनीर है। हालांकि जैसा है खाना अभी टेस्ट करेंगे बाद में, पहले उसी हिसाब से मैं बता देता हूँ। जैसा है दिखने में उससे ज़्यादा कहीं महंगा है यही खाना, तकरीबन 500 रुपये के आसपास का ये खाना है इतना सा। सो काफ़ी कॉस्टली है। शाम को हम प्रीफर करेंगे, अभी तो खा ले रहे हैं क्योंकि बारिश हो रही है, शाम को हम प्रीफर करेंगे कि बाहर जा कर के कहीं पर अच्छी सी जगह पर खाना खाएंगे। खाना खाने के बाद से हम लोग ऐसा सोए हैं, ऐसा सोए कि अभी 8 बज गया है, अभी 8 बजे आँख खुली है, तो पूरा दिन बारिश भी पड़ती रही। सो एक तो जाने का वैसे ही नहीं मन हो रहा था, और दूसरा रात को एक्चुअली हम सो नहीं पाए थे क्योंकि हमारी ट्रेन की टाइमिंग कुछ ऐसी थी, रात को 9:10 से लेकर के सुबह 3 बजे की टाइमिंग थी। एक तो हम वहाँ पर नहीं सो पाए क्योंकि 3 बजे हमें उठना पड़ा। उसके बाद फिर सुबह 5:45 की टाइमिंग थी, तो वो एक बीच का स्लॉट ख़राब हो गया, तो पूरा नींद भरी थी, तो वो हमने कवर कर लिया है। मस्त सोए हैं 4 घंटा। अब नींद जो है वो आंखों से ख़त्म हुई है आकर के, और अब निकलते हैं बाहर। वैसे तो जब से हम आए तब से ही यहाँ पर ठंड काफ़ी है, लेकिन अभी हमने क्या है बाहर निकलने के लिए ये वूलन वगैरह पहन लिए, साक्षी ने भी पहन लिया और साक्षी थोड़ा मेकअप वगैरह भी कर रही है। सो <laughs> अभी मुझे अभी मैं तो तैयार होकर के बैठ गया हूँ, सो अभी साक्षी को टाइम लगेगा, तो अभी वेट करते हैं साक्षी का, देखते हैं कितना टाइम में अभी वो तैयार होकर के यहाँ से हमें निकलने के लिए <laughs> अलाउ करती है। दोस्तों यहाँ से माल रोड Shimla तकरीबन 1.2 किलोमीटर दिखा रहा है और अभी बारिश भी हो रही है, हाल सुबह से ही बारिश हो रही है, तो अभी फ़िलहाल हमें बारिश में ही माल रोड Shimla तक जाना है। हालांकि इतनी तेज़ नहीं हो रही है, लेकिन हल्की हल्की बारिश ज़रूर हो रही है। ऑल्दो माल रोड हमें दिन में आना चाहिए था, लेकिन अब क्योंकि सो गए थे हम तो इसलिए हमें अभी आना पड़ा। लेकिन चढ़ाई करते करते थक रहे हैं यार, हाइट पर वैसे ही है। दोपहर का जो हमने खाना खाया था अपने होटल में, ना तो वो बजट की तरफ से अच्छा था और ना ही वो टेस्ट की तरफ से इतना अच्छा था। अभी हमने जहाँ पर खाना खाया है सो वो काफ़ी अच्छा खाना था और ज़्यादा कॉस्टली भी नहीं था।
बहुत टेस्टी।
380 में हमने एक पनीर बटर मसाला, एक दाल मखनी और 8 रोटी खाई, तो अच्छा खाना था और बिल्कुल एकदम तृप्त हो गया मन, खुश हो गया। आप थोड़ा टहलते हैं यहाँ पर। और अभी रात में क्या है कि व्यू, क्योंकि मोबाइल कैमरा से मैं शूट कर रहा हूँ, सो रात में क्या है कि पूरा क्लियर नहीं आ पा रहा है क्योंकि कैमरे की क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं है। तो एक बार हम कल फिर से आएंगे और एक बार आकर के फिर दिन में फिर सिनेमैटिक वीडियोज़ वगैरह लेंगे।
अगर आप लोगों को अच्छा टेस्टी खाना खाना है ना तो आप लोग मॉल रोड आके ट्राई करो। बहुत स्पाइसी, मतलब बहुत स्पाइसी नहीं, आपके ऊपर डिपेंड करता है आपको स्पाइसी खाना कि प्लेन, बट बहुत टेस्टी खाना, मतलब हमें मज़ा आ गया।
और सबसे बड़ी चीज़, आप फैंसी जो रेस्टोरेंट वगैरह है वहाँ पर ना जाएँ तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि वहाँ पर आपको केवल फैंसी खाना मिलेगा, टेस्टी खाना आपको नहीं मिल पाएगा वहाँ पर। रोड साइड शॉप्स वगैरह जो हैं या फिर रेस्टोरेंट है छोटे छोटे, वहाँ पर आप खाना ट्राई करने की कोशिश करो तो वहाँ पर आपको टेस्टी और एक्चुअल जो खाना होना चाहिए, कैंडिड फूड जो आपको है वो वहाँ पर मिलेगा। और यार खाने के बाद में हमने काफ़ी जगह पर ट्राई किया, कहीं पर हमें अगर गरम गरम गुलाब जामुन मिल जाए, क्योंकि साक्षी का भी आज मन था। हालांकि साक्षी को स्वीट्स खाना उतना पसंद नहीं है, लेकिन मुझे स्वीट्स खाना बहुत ज़्यादा पसंद है। तो हमने काफ़ी जगह पर ढूंढने की कोशिश की लेकिन हमें मिल नहीं पाया। हमारे होटल के अंदर जो रेस्टोरेंट है वहाँ पर ये गुलाब जामुन तो नहीं मिला हमें, लेकिन गरम गरम सूजी का हलवा ज़रूर मिल गया है और काफ़ी अच्छा लग रहा है दिखने में। खा करके पता लगेगा कैसा है इसका टेस्ट है।
हाँ सही बात है, खा करके पता चलेगा। Okay bye.
<laughs> तुम तो स्वीट्स खाती ही नहीं हो।
अरे let me try ना।
अच्छा तुम एक काम करो, चम्मच से मुझे खिलाओ, <laughs> तुम तो खाओगी नहीं। लेकिन काफ़ी कॉस्टली है, 100 रुपये का ये पूरा एक प्लेट है छोटा सा। देखते हैं ट्राई करके।
यम है।
मस्त है, पैसा वसूल है, काफ़ी अच्छा है।
हम्म।
लेकिन जितना इसके अंदर देसी घी पड़ना चाहिए उतना देसी घी इसके अंदर नहीं है। सूजी का हलवा जब घर पर बनता है उससे ज़्यादा अच्छा टेस्टी हलवा कहीं और बाहर आपको नहीं मिल सकता है।
हाँ, क्योंकि वहां पे 4-6 कटोरी मिल जाती है ना।
<laughs> फिलहाल इसको एंजॉय करते हैं और अभी रात के लिए चाय और हमने ऑर्डर की है।
<laughs>
जब हम लोग Shimla के लिए अपने घर से निकले थे उससे पहले वाली जो वीडियो थी हमारी, जो हमने घर पर बनाई वीडियो में आपको बताया था मैंने कि हमारा जो चैनल है वो अब एलिजिबल हो गया है गूगल एडसेंस के लिए। हम जो यूट्यूब की मोनेटाइजेशन पॉलिसीज़ हैं उनके अंदर अब लाई करते हैं, उनके अंदर आ गए हैं। हमारा चैनल भी अब अर्निंग करने लगेगा। तो मैंने 27 तारीख में अप्लाई कर दिया था गूगल एडसेंस के लिए और यूट्यूब मोनेटाइजेशन प्रोग्राम के लिए, और आज हमारा चैनल मोनेटाइज हो चुका है। और दोस्तों ये सब हो पाया केवल आप लोगों की वजह से, क्योंकि अगर आप लोग वीडियो को शेयर ना करते और लाइक्स वगैरह ना करते तो हमारा चैनल मोनेटाइज ना हो पाता। तो आप सब लोगों के लिए एक थम्स अप तो बनता है और बहुत बहुत थैंकफुल हैं हम आप लोगों के। आप लोगों ने हमें इतना सपोर्ट किया, आशा करते हैं कि फ्यूचर में भी आप हमें सपोर्ट करते रहेंगे।